नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Aur_Study पे। जी दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम फिर से किलोग्राम के बारे में बात करने वाले हैं। जी दोस्तों, किलोग्राम जिसका यूज हमारे डेली लाइफ में होता है और पिछले भी मैंने कितने वीडियोज किलोग्राम पे अपलोड किए हैं आपको पता भी होगा। तो यह भी वीडियो उसी तरीका का है, लेकिन कुछ खास है इसमें, क्योंकि इसमें हम बात करेंगे चना। चना आप जानते हैं चना क्या होता है? चना का दाल भी होता है। चना जो होता है बिहार में यहाँ पर मतलब कम खेती होती है और जगह होती है कहीं कहीं पे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए क्वेश्चन को केयरफुली पढ़ते हैं और समझते हैं और इसको सॉल्व करने का प्रयास करते हैं। तो देखिए हमारा क्वेश्चन क्या है। रुपेश चार kg चना दो सौ चालीस रुपये में खरीदता है। रुपेश कौन है? रुपेश एक व्यक्ति है जो कि किसी भी दुकानदार से यानी किसी भी दुकान से चार kg चना दो सौ चालीस रुपये में खरीदता है। तो छः सौ ग्राम का दाम बतावें। मान लीजिए कि रुपेश जो है चार kg चना खरीदा है दो सौ चालीस रुपये में और कोई और लड़का वहाँ पर खड़ा है और वह देख रहा है कि चार kg चना का दाम दो सौ चालीस रुपये रुपेश दे रहा है। तो मान लीजिए दूसरा जो लड़का है उसको छः सौ ग्राम चना लेना है, तो वह बिना दुकानदार से पूछे कितना रुपये देगा छः सौ ग्राम चना का दाम। तो यही हम यहाँ पर समझने वाले हैं, gram ka hisab करना और किलोग्राम के बारे में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले क्वेश्चन में क्या दिया है, चार kg का मूल्य दिया है दो सौ चालीस रुपये। तो दोस्तों सबसे पहले जो क्वेश्चन में दिया रहता है ना उसी को सबसे पहले लिखा जाता है। तो देखिए हम यहाँ पर लिखेंगे solution according to the question, question के अनुसार। देखिए चार kg का मूल्य दो सौ चालीस रुपये, तो हम यहाँ पर लिखेंगे चार kg का मूल्य दो सौ चालीस रुपये है, तो दो सौ चालीस रुपये हम लिखेंगे। अब देखिए हमको छः सौ ग्राम का मूल्य निकालना है। यहाँ पर क्या दिया है चार kg, यानी kg में यहाँ पर दिया है और ग्राम में यहाँ पर निकालना है। तो हमको क्या करना होगा, चार kg का मूल्य दो सौ चालीस रुपये है ना, तो सब सबसे पहले हमको एक kg का मूल्य ज्ञात करना होगा। एक kg का मूल्य ज्ञात करेंगे, फिर उस एक kg को हम ग्राम में कन्वर्ट करेंगे, क्योंकि हमको ग्राम में यहाँ पर वैल्यू ज्ञात करना है। तो चलिए हम यहाँ से एक kg का मूल्य निकालते हैं। तो उसके लिए करना क्या है, देखिए यहाँ पर चार kg है ना, तो आपको डायरेक्ट यहाँ पर एक kg कर देना है, क्योंकि हमको एक kg का मूल्य ज्ञात करना है। और यहाँ पर दो सौ चालीस रुपये है तो दो सौ चालीस लिख देना है, लेकिन हमने चार की जगह पर एक किया है ना, तो ये जो चार है ना बराबर के लेफ्ट साइड में है और kg के गुना में यहाँ पर कुछ भी चिन्ह नहीं है तो गुना छिपा रहता है, तो बराबर के लेफ्ट में यह चार गुना में है kg के, और यही चार बराबर के राइट में जाएगा तो इस संख्या के भागे में यानी दो सौ चालीस के बट्टे में लग जाएगा। तो यहाँ पर दो सौ चालीस के बट्टे में लग गया। ये रुपये है तो आप रुपये लिख लीजिए यहाँ पे। अब देखिए अब सिंपल तरीका से इसको काट लीजिए। देखिए यहाँ पे चार के पहाड़ा में चौबीस कितने बार में आता है, तो चार छः के चौबीस। चार के पहाड़े में जीरो कितने बार में आता है, तो जीरो बार में, क्योंकि चार के पहाड़ा अगर छः बार पढ़ेंगे तो चौबीस हो जाएगा। और फिर चार के पहाड़े जीरो बार पढ़ेंगे, यानी चार के पहाड़े जीरो बार कैसे पढ़ेंगे, यानी चार का गुना करेंगे जीरो में। तो आपको पता है कि जीरो में किसी भी संख्या से गुना करेंगे तो वह जीरो ही हो जाता है, चाहे वो संख्या कितना हो बड़ा क्यों ना हो। यानी जीरो से किसी भी नंबर में गुना करेंगे तो वह नंबर जीरो हो जाएगा। तो चार का पहाड़ा, चार का गुना करेंगे छः में तो चौबीस हो जाएगा, और चार का गुना करेंगे जीरो में तो आपका जीरो हो जाएगा, यानी साठ हो गया। दो सौ चालीस में चार से डिवाइड करेंगे तो, तो देखिए एक kg का मूल्य हमारे यहाँ पर निकल गया। तो यहाँ पर हमारा एक kg का मूल्य निकल गया साठ रुपये। तो देखिए साठ रुपये हम यहाँ पर लिख देंगे, जो कि हमने लिख दिया है। तो एक kg का मूल्य हमारे यहाँ पर निकल चुका है। लेकिन हमको यहाँ पर 600 ग्राम का वैल्यू ज्ञात करना है। तो हम क्या करेंगे, इस kg को ग्राम में कन्वर्ट करेंगे। तो ग्राम में कैसे कन्वर्ट करते हैं, तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा समझना है और उस बात को याद भी करना है। देखिए आपको पता भी होगा कि एक kg में यानी एक किलोग्राम में हमारा यहाँ पर एक हज़ार ग्राम होता है। यानी मैंने kg को जी में बदल दिया, यानी किलोग्राम को ग्राम में कन्वर्ट कर दिया, यानी एक kg के बराबर होता है एक हज़ार ग्राम। ये होता है, आपको याद कर लेना है। अब देखिए साठ रुपये है एक kg का मूल्य, तो एक हज़ार ग्राम का भी दाम साठ रुपये होगा, क्योंकि मैंने kg को जी में कन्वर्ट किया है, रुपये को पैसा में नहीं किया, यानी रुपये तो वही रहेगा। तो यहाँ पर हमारा साठ रुपये जो है यहाँ पर लिख देंगे। अब देखिए हमको यहाँ पर 600 ग्राम का वैल्यू ज्ञात करना है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से हम 100 ग्राम का दाम निकालेंगे। अगर 100 ग्राम का दाम यानी 100 ग्राम का मूल्य निकल जाता है ना, तो 600 ग्राम, 800 ग्राम, 1200 ग्राम, 1400 ग्राम, यानी कितना हो ग्राम का दाम आप बिल्कुल इजीली निकाल सकते हैं, जो कि 100 ग्राम से ऊपर हो, क्योंकि हम यहाँ पर 100 ग्राम का दाम निकाल रहे हैं। मान लीजिए 10 ग्राम का दाम निकालना हो तो क्या करते हैं, हम यहाँ से सबसे पहले 1 ग्राम का मूल्य निकालते हैं। 1 ग्राम का मूल्य निकल जाता तो उसके बाद 10 ग्राम का मूल्य निकालने के लिए 1 का गुना कर देते 10 में, और जो रुपये रहता उसमें भी हम 10 से गुना कर देते हैं, तो 1 ग्राम का मूल्य हमारा निकल जाता। तो हम यहाँ से 100 ग्राम का मूल्य निकालेंगे, क्योंकि 100 ग्राम से ऊपर होता है 600 ग्राम, तो हमको 600 ग्राम का मूल्य ज्ञात करना है। तो 100 ग्राम का मूल्य ज्ञात कर लेंगे ना तो बहुत ही आसानी होगी। तो देखिए यहाँ पर एक पर तीन जीरो है तो एक हज़ार है, अगर इसमें से एक जीरो हम काट देंगे तो 100 ग्राम हो जाएगा ना, यानी 100 और ग्राम। तो देखिए बराबर के लेफ्ट साइड में हमने एक जीरो को काट दिया है, बराबर के राइट साइड में भी यहाँ पर जीरो दिख रहा है, तो इसको भी काटना पड़ेगा, क्योंकि बराबर मतलब होता है बटा, और बटा में कटता है। तो यानी यहाँ पर बराबर के लेफ्ट साइड में एक जीरो और बराबर के राइट साइड में एक जीरो कट गया। अब देखिए यहाँ पर क्या बच गया, 100 ग्राम। यहाँ पर क्या बच गया है, सौ ग्राम, और यहाँ पर क्या बच गया छः रुपये, तो छः रुपये आप इसको लिख लीजिए। अब देखिए सौ ग्राम का दाम हमारा निकल गया छः रुपये। हमको ज्ञात करना है छः सौ ग्राम का दाम, तो आपको करना क्या है, बहुत ही आसान तरीका है। देखिए जितना ग्राम का दाम निकालना हो ना, सौ ग्राम का दाम निकाल लेना है। उसके बाद हमको छः सौ ग्राम का दाम निकालना है ना, तो हम क्या करेंगे, बराबर के लेफ्ट साइड में और बराबर के राइट साइड में दोनों तरफ सिर्फ छः से गुना कर देंगे, यानी छः से गुना कर देंगे। तो यहाँ पर है सौ ग्राम, तो आपको सौ लिखना है और गुना कर देना है छः से, और ग्राम है तो ग्राम। यहाँ पर है छः रुपये, तो छः लिखना है और फिर गुना कर देना है छः रुपये से, यानी छः गुना छः कर देना है, और रुपये है तो रुपये। अब देखिए हमारा कि यहाँ पर क्या निकल कर आएगा, छः का गुना करेंगे, सॉरी सौ का गुना करेंगे छः में, तो ये हो जाएगा आपका छः सौ ग्राम। और जब छः का गुना करेंगे छः रुपये में, तो ये हो जाएगा आपका छत्तीस रुपये। और यही आपको ज्ञात करना था कि हमारा यहाँ पर छः सौ ग्राम का मूल्य क्या होगा। तो देख सकते हैं हमारा फाइनली आंसर यहाँ पर आ चुका है, छः सौ ग्राम का वैल्यू छत्तीस रुपये होगा। और यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर भी है। तो I hope कि इस वीडियो के माध्यम से इस टाइप के जितने भी क्वेश्चन होंगे आपके डेली लाइफ में यूज में यहाँ पर होते होंगे, तो उसको आप सॉल्व कर लीजिएगा माइंड में ही, कि आपको, क्योंकि आपको माइंड में ही कैलकुलेशन करना होता है जब भी आप दुकान पर जाते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। इसी तरह के इंटरेस्टेड और वीडियो चाहते हैं तो कमेंट कीजिएगा। मिलते हैं आपसे किसी और अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, धन्यवाद।